दोस्तों स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप क्विक पॉइंट्स और special day and news of the day PYQs cover कर सकते हैं। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है aman sir wifistudy, आप इसे आप सर्च करें टेलीग्राम पे और ज्वाइन करें सो that आपको PDF और लिंक्स मिल सकें। चलिए आज के क्वेश्चन शुरुआत करते हैं। हाल फिलहाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सरदार धाम भवन जो है इनॉग्रेट किया गया। कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? इसे अहमदाबाद में इनॉग्रेट किया गया, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी से संबंधित। ठीक है, चलिए इसका पूरा डिटेल देखते हैं। सरदार धाम भवन जो है ये स्पेशली फैसिलिटी प्रोवाइड कराएगा रूरल एरिया के जितने भी बॉयज़ एंड गर्ल्स जो पढ़ने के लिए आते हैं उनको हॉस्टल रिक्वायरमेंट होती है, तो हॉस्टल फैसिलिटी इसमें प्रोवाइड की जाएगी। ये दो चरणों में होगा, फेज़ वन और फेज़ टू में होगा, जिसमें फेज़ वन का भी डिटेल आया कि इतना स्क्वायर फीट का एरिया जो है प्रोजेक्टेड है और जिसमें 200 करोड़ के आसपास का लागत आएगा। डेफिनेटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसे बाय वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो है इसे जो है इनोग्रेट किया था और डेडिकेट किया गया सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को, आयरन मैन ऑफ इंडिया। चलिए क्वेश्चन देखते हैं दूसरा। हाल फिलहाल में एक ऑर्गेनाइजेशन शट डाउन की गई है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा। तो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है? I R O A F organisation है जिसको शट डाउन किया गया। कारण क्या है? ठीक है, देखिए पहली बात तो हम ये जान लेते हैं I R O F है क्या। तो ये है इंडियन रेलवे ऑर्गेनाइजेशन फॉर, ठीक है, अल्टरनेट फ्यूल। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अल्टरनेट फ्यूल क्या हो सकता है? कोयले पे जो है रेल चलती हैं तो अल्टरनेट फ्यूल क्या हो सकता है? हाइड्रोजन हो सकता है, ठीक है, बायोडीजल और ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, I R F का काम क्या था? ठीक है, इसका काम था कि इसमें एक्सपेरिमेंट करना था कि biodiesel engine, C N G fuelled engine ये सब कैसे, ठीक है, वर्क करेंगे एज अ अल्टरनेटिव। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, मतलब ये डीजल का अल्टरनेटिव रहेगा और कोयले का अल्टरनेटिव तो डेफिनेटली बहुत कुछ आ चुका है, तो ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन अब इसे शट डाउन किया गया है, ठीक है, इसे शट डाउन किया गया है और कारण इसका ये रहा कि ये जो प्रोजेक्ट है, अब ये जो वर्क है, ये वर्क अब ट्रांसफ़र कर दिया गया है northern railway and railway board को। ठीक है, ये जो पूरा काम है अब ये नॉर्दर्न रेलवे और रेलवे बोर्ड को ट्रांसफ़र कर दिया जा चुका है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है। एक और क्वेश्चन देखिए, who among the following has been appointed as new chief executive of Yahoo. ठीक है, याहू आप सभी जानते हैं, तो याहू के जो नए चीफ एग्जीक्यूटिव हैं वो हैं जिम लैंजोन। तो आपके सामने ये जो शख्सियत हैं ये हैं जिम लैंजियोन। तो इनको हाल फिलहाल में वेब सर्विस प्रोवाइडर याहू का जो है न्यू चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया, सीईओ। ठीक है, देखिए अब ये इन्हें बनाया गया, लेकिन इससे पहले ये सीईओ थे डाटा जो डेटिंग ऐप है टिंडर उसके। ठीक है, तो अब ये बदलाव हुआ है कि अब ये टिंडर के ना होके इनके हैं, क्योंकि टिंडर का भी चेंज हो चुका है। तो अब टिंडर जो है किन के हाथों में है? ठीक है, रेनेट नाइबोग हैं जिनको अपॉइंट किया गया as a CEO of dating app Tinder. तो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। ये भी पूछा जा सकता है कि जो याहू के जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इनसे पहले कौन थे? आंसर होगा गुरु गौरपन जो है ये इनसे पहले जो है इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे 2018 से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। अब इनको अपोलो प्राइवेट इक्विटी मतलब रीशफल है एक तरीके से, जो पोजीशन है बस उन्हें रीशफल किया गया इन व्यक्तियों के बीच में। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये मिस आउट हो गया था लेकिन मैं कराना चाहूँगा क्योंकि इसके थीम पे क्वेश्चन आ सकता है। वर्ल्ड फर्स्ट एड डे जो है किस, इसका थीम क्या रहा? तो इसका थीम रहा इस बार का first aid and the road safety. तो ये first aid and road safety इसका थीम रहा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। हालांकि ये 11 सितंबर को बनाया था, ये एक दिन मिस हो गया तो मैं इसको ज़रूर कवर कराना चाहूँगा, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन आने के चांसेस है। 11 सितंबर को ये ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। स्पेसिफिकली ये है second Saturday of the September, वो कभी भी हो सकता है, वैसे 11 सितंबर में ही आता, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, पूछा जा सकता है। Second Saturday of the September very important आ सकता है। दूसरा अगर आपसे पूछा जाए, ठीक है, कि ये कब स्टार्ट किया गया, तो ये ऐतिहासिक है। जो रेड क्रॉस सोसाइटी है, international federation of red cross society, इसने इसे इनिशिएट किया था कि ये इम्पोर्टेंट है। जो फर्स्ट एड जो है ह्यूमैनिटेरियन एक्ट की तरह काम करता है, जो डेफिनेटली सबसे फर्स्ट रिक्वायरमेंट होती है जब भी कुछ हादसा होता है, फर्स्ट एड तो इम्पोर्टेंट है टू प्रिवेंट द इंजरीज और मेजर इश्यूज, तो क्रिटिकल सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए आने के चांसेस पूरे पूरे। चलिए देखते हैं एक और क्वेश्चन आप सभी के सामने। इंडिया ने हाल फिलहाल में two plus two ministerial dialogue जो है किसके साथ स्टार्ट करने वाले? देखिए इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको इससे पहले टू प्लस टू का कंसेप्ट भी बताया था कि टू प्लस टू का मतलब होता है जब किसी दो देश से दो मिनिस्ट्रीज जो हैं आपस में इंटरेक्ट करती हैं, तो ये ऑस्ट्रेलिया के साथ हो रहा है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है कि जो कौन कौन से जो मिनिस्टर हैं, पहला हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर जयशंकर जी और दूसरे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी, तो ये दोनों हैं। तो यानी कि दो मिनिस्ट्री कौन सी, एक्सटर्नल अफेयर और डिफेंस मिनिस्ट्री, और इनके काउंटर पार्ट में भी ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलिया से जो है मैरिस पेयन है और पीटर ड्यूटन है, तो ये दोनों टू प्लस टू मीटिंग हो रही है, ठीक है। तो इसके साथ साथ अब मे बी पॉसिबल है कि नरेंद्र मोदी जी की भी आगे मीटिंग हो, और डेफिनेटली सिचुएशन जो है डिस्कशन किस चीज़ पे होने वाला है, अफगानिस्तान के ऊपर डिस्कशन होने वाला और फिगर आउट किया जाएगा, और अन्य जो डिफेंस से संबंधित और एक्सटर्नल अफेयर से संबंधित जो पॉइंट्स हैं उन सभी पर डिस्कशन होगा। चाइना से संबंधित, इंडो पैसिफिक लोकेशन से संबंधित, ये सब चीज़ों पर डिस्कशन होने वाला है। एक्स ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है, ठीक है। यूएसए ने स्टार्ट किया है सर्च एक और किसका, oldest ice on the continent. अब ये कौन से कॉन्टिनेंट की सबसे पुरानी ओल्डेस्ट आइस को सर्च जो स्टार्ट किया गया, तो आंसर है अंटार्कटिका। देखिए इससे पहले भी जो है हम कह सकते हैं कि जो सबसे ओल्डेस्ट अंटार्कटिका में जो आइस है वो डेट बैक है इतने ईयर्स पुरानी, तो ये मतलब अभी तक का रिकॉर्ड है।
अब जो ये सर्च स्टार्ट किया गया इससे भी पुरानी आइस को सर्च करने के लिए किया गया, ठीक है। ये पूरा जो प्रोजेक्ट है इसका नाम क्या रखा गया, centre for the oldest ice exploration जो है, ये जो कोल्डेक्स है ये इस पूरे सेटअप को करने वाला है, ठीक है। एक्सपर्ट्स की जो टीम है वो इसी के अंडर है, USA, to generate the knowledge about the earth climate system, important है। और इसमें जो कहते हैं ना एक तरीके से फाउंडेशन कौन सी है जो इसमें इन्वॉल्व है, तो नेशनल साइंस फाउंडेशन जो है जिसकी स्थापना 1987 में हुई थी, ठीक है। अब ये इसका एम आप सभी जानते होंगे, सब ये सपोर्ट करते हैं किसी भी तरीके के रिसर्च प्रोग्राम अगर लार्ज स्केल पे होते हैं पर्टिकुलर टेराइन में, ठीक है, फंडामेंटल एरियाज में, तो ये इसमें जो है वर्क करते हैं नेशनल साइंस फाउंडेशन वाले। तो इम्पोर्टेंट है, पूछा सकता है। तो exploration quest will be funded by whom, तो फंड इनके द्वारा किया जाएगा, ठीक है। तो तीन सवाल आ सकते हैं, सबसे पुराना अभी तक का क्या है, ये है, ठीक है। दूसरा सवाल आपसे आपसे पूछा जा सकता है कि किसके द्वारा, सेंटर फॉर ओल्डेस्ट एक्सप्लोरेशन के द्वारा। तीसरा सवाल आ सकता है कि फंडिंग किसके द्वारा, नेशनल साइंस फाउंडेशन के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा बहुत हेल्प जो करेंगे ओरेगन स्टेट यूनिवर्सिटी जो है ये भी हेल्प करने वाली है। तो क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। देखिए एक और क्वेश्चन, आज थोड़े डिफिकल्ट current affairs हैं लेकिन आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हैं। देखिए हाल फिलहाल में revise transport and marketing assistance जो है इसमें किसको ऐड किया गया है, ठीक है। एग्रीकल्चर प्रोडक्ट जो है जिसे ऐड किया गया, बताइए इसमें transport and marketing assistance scheme में किसे ऐड किया गया है, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है डेयरी प्रोडक्ट्स को। अब ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स को ऐड किया गया इससे डेयरी प्रोडक्ट्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं कि ये जो पूरा transport and marketing assistance scheme है ये है क्या। Definitely transport and marketing assistance scheme जो है ये गवर्नमेंट की एक, ठीक है, हेल्प है, ठीक है। ये फ्राइट चार्ज जो, जो होंगे जितने भी ट्रांसपोर्ट के लिए, डेफिनेटली एक जगह से, जैसे गुजरात में आनंदा में कुछ प्रोड्यूस हो रहा है और वो ऑल ओवर द इंडिया जा रहा है, उसके लिए हेल्प तो चाहिए होगी ट्रांसपोर्टेशन में, तो इस स्कीम के तहत जो है बेनिफिट होने वाला है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा सकता है। देखिए एक चीज़ और जान लीजिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ये डेयरी प्रोडक्ट ही है, इसमें बहुत सारे प्रोडक्ट है और इसको अपडेट किया गया था, ठीक है, कि इसको अपडेट करके मार्च इकतीस बीस बाईस कर दिया, ठीक है। अब ये यहाँ तक चलने वाला है, ये स्कीम यहाँ तक रहने वाली है, एक्सटेंड कर दिया गया स्कीम को। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, जिसमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएगी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को। लॉजिस्टिक कॉस्ट जो है थोड़ा सा कम हो जाएगा, डेफिनेटली कॉमर्स इंडस्ट्री में फ़ायदा होगा। तो चलिए एक और देखते हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। United Nation Day of South South Cooperation किस दिन ऑब्जर्व किया था? बारह सितंबर को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए साउथ साउथ कॉरपोरेशन जितने भी हमारे डेवलपिंग कंट्रीज है ऑलमोस्ट साउथ की तरफ ही आप ऑब्जर्व करेंगे तो, तो इन सभी कंट्रीज़ के बीच में कॉरपोरेशन जो है उसको ऑब्जर्व किया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा, ठीक है। कि ये जो जितने भी मतलब इसका ऑब्जेक्टिव है वो एक तरीके से ये है कि साउथ साउथ की जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो सेल्फ रिलायंस हो सकें, दूसरा, सेल्फ रिलायंस होने के साथ साथ जो है ये जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं इन सब, जैसे ब्राज़ील, रशिया, ये सब जितने भी ऑलमोस्ट, ठीक है, साउथ कंट्रीज़ हैं, तो इन सभी के जो है ना प्रॉब्लम्स जो है सोल्व हो सके, वेस्टर्न वर्ल्ड का बहुत ज़्यादा ये इम्पैक्ट ना पड़े इस चीज़ों पे, ठीक है। तो पार्टिश-, पार्टिसिपेशन जो है इंटरनेशनल इकोनॉमी में, एक्टिविटीज़ में इनका प्रमोट करना। इससे एक और सवाल आ सकता है कि इस डे को as a Buenos Aires plan of action जो है 1978 में हुआ था to promote the technical cooperation among developing countries, जो कि 138 मेंबर्स थे उनके बीच में हुआ था। इस दिन के लिए भी ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है, सितंबर 12 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। हाल फिलहाल में वाइस चेयरमैन जो बने हैं गांधी स्मृति, ठीक है, दर्शन समिति के सेंटर ने अपॉइंट करे हैं, किन्हें अपॉइंट किया है? तो विजय गोयल जी को। विजय गोयल जी आप सभी जानते हैं, मिनिस्टर रह चुके हैं, ठीक है, सीनियर बीजेपी लीडर रहे और मिनिस्टर रहे, जिनको हाल फिलहाल में ये बनाया गया चेयर। देखिए डेफिनेटली जो सोसाइटी है ये इम्पोर्टेंट है, इनका बस काम ये है कि ये देखभाल करते हैं, ठीक है, राजघाट और म्यूजियम की जो कि गांधी जी से संबंधित है, ठीक है, तो इनका अपॉइंटमेंट किया गया। इस पूरी जो सोसाइटी है इसमें और भी सदस्य हैं, ये सदस्य हैं union culture minister, Delhi governor, ये सभी के सभी जो है सदस्य। राजघाट इज़ इन दिल्ली, ठीक है, जहाँ पर गांधी जी का, ठीक है, पूरा। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer, who is appointed as the chairman of assembly of Asian Organisation of Supreme Audit Institution. बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति जीसी मुर्मू जी जो है जम्मू कश्मीर से भी संबंधित रहे, ठीक है, कैग, ये सब चीज़ें आपको पता ही होगा। तो ये हाल फिलहाल में जो है अपॉइंट किए गए as a chairman of, new chairman appoint किए गए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, assembly of Asian Organisation of Supreme Audit Institution. इनका जो टेन्योर रहेगा 3 साल का रहेगा, ठीक है, कब से कब तक, 2024 से लेकर 27 तक रहेंगे, ठीक है। ये जो है ना सिक्सटीन्थ असेंबली जो होगी इसकी 2024 में, उसे होस्ट भी करेंगे, ठीक है। और ये जो डिसीजन आया है ये 56 गवर्निंग बॉडी ऑफ ASOS जो है इनका जो है ना अभी मीटिंग हुआ था उसी में फिफ्टींथ असेंबली अभी हुई थी, उसी में उन्होंने अपॉइंट किया है जीसी मुर्मू जी को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। हाल देखिए तमिलनाडु ने हाल फिलहाल में एक अनाउंसमेंट किए हैं, ठीक है। तमिल पोइट थे एक सुब्रमण्यम भारती जी, उनकी डेथ एनिवर्सरी पर डिक्लेयर किया गया कौन सा दिन, तो महाकवि दिवस, क्योंकि he was a great poet. इनका जो लाइफ स्पेन रहा वो थोड़ा कम रहा, लेकिन स्पेन जो रहा 39 ईयर का रहा, लेकिन बोर्न इनका 1882 का है, ऐतिहासिक नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी वन में इनकी डेथ हुई। और इनकी कुछ बहुत फेमस पोएम्स हैं जो कि प्रसिद्ध हैं, जो कि बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, ठीक है। तमिल सोसाइटी में देखा जाए तो वो तो बहुत ज़्यादा ही प्रसिद्ध है। एग्जाम्पल के रूप में जो भारतीय लाइफ जो है ना, ठीक है, इन पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, इन पे क्वेश्चन मिल सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए एक और देखते हैं, ठीक है, हाँ जी, एक और क्वेश्चन देखिए। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है ये रिसेंटली इन्होंने अनाउंस किया है कितने दिन का plan for civil aviation reforms, कितने दिन का प्लान, तो आंसर है सौ दिन का प्लान है। इनका टारगेट क्या है कि ये सौ दिन के इस प्लान में बहुत कुछ बदलाव लेके आना चाहते हैं, ठीक है, सिविल एविएशन में, ठीक है। तो union minister of civil aviation है, तो डेफिनेटली इनके द्वारा ये अनाउंसमेंट की गई। अब इनके बदलाव में बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं, ठीक है। ये पांच नए और एयरपोर्ट जो है सौ दिन में जो है ऑपरेशनलाइज करेंगे, ठीक है। Six helicopters, fifty new routes under the regional connectivity Udan scheme मैंने आपको पहले ही बताया था, उड़े देश का आम नागरिक स्कीम के अंदर कुछ नए रूट्स भी लाए जाएंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, जिसमें से तीस जो हैं, ठीक है, ये फंक्शनल हो जाएंगे, तीस रूट्स फंक्शनल हो जाएंगे अक्टूबर में ही, ठीक है, नेक्स्ट मंथ ही फंक्शनल हो जाएंगे। तो कुछ एयरपोर्ट सेटअप करने की बात हो रही है, तो ये सेटअप जो एयरपोर्ट किए जाएंगे सौ दिन के अंदर की स्कीम में, ये लोकेशंस हैं, ठीक है, गुजरात, झारखंड, महाराष्ट्र, इन सब जगह पे पांच न्यू एयरपोर्ट जो है सेटअप किए जाएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज के क्विक पॉइंट्स देखते हैं। जो हाल फिलहाल में best energy efficient unit award मिला है, किसे मिला है? Golden rock railway workshop Tiruchirappalli में उन्हें मिला है। दूसरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि कौन सा स्टेट पहला है जिसने टेस्ट ड्रोन किया है डिलीवरी के लिए, तो आंसर तेलंगाना है, ठीक है। ड्रोन टेस्ट किया है डिलीवरी के लिए तो तेलंगाना। हाल फिलहाल में कौन सा स्टेट बना पहला जिसने इम्प्लीमेंट किया साइबर सिक्योरिटी पावर सेक्टर, तो मध्य प्रदेश के द्वारा। मैंने कल आपसे एक सवाल पूछा था कि कोलूर लेक जो है कहाँ पर सिचुएटेड है, तो प्रहलाद का आंसर बेहतर रहा, ठीक है, कि आंध्र प्रदेश है। बाकी सभी का इन्होंने बताया है कि कौन कौन सी लेक कहाँ कहाँ पे, चिली का फेमस लेक है उड़ीसा में, और भी बहुत सारी लेक्स हैं, वेमडान जैसे केरला में। चलिए देखिए आज का क्वेश्चन 2018 सीजीएल का है। देखिए इसमें से कौन सी स्टडी है टिश्यूज़ की, ठीक है, organ seen in the microscope, तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Dash is the study of micro anatomy of the cell, tissue and organs, ठीक है, सीन इन द माइक्रोस्कोप. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा डिटेल में बताइए। और बाकी आप सभी अगर स्टडीज़ जानते हैं तो वो भी बताइए, व्हाट इज़ हिस्टोलॉजी, ठीक है, एंटोमोलॉजी, पूरा डिटेल में बताइए। बेनिफिट रहता है अगर आप डिटेल फॉर्म में बताते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, सो आपको PDF और लिंक मिल सके। देखिए मैं आपको फ्री क्लासेस हमेशा प्रोवाइड कराता हूँ, आप Unacademy पे जब भी ज्वाइन करेंगे तो आप बस एक बार ही सर्च कर लीजिएगा अमनदीप शर्मा, या मेरा वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहाँ से फॉलो कर लीजिए। आपको ना टेन ए एम पे करंट अफेयर का मेगा रिवीजन मिलता है, आज होगा तो live Aman refer code use करके आप जुड़ जाइएगा। मैं आपको इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी प्रोवाइड करा रहा हूँ, उसको आप कनेक्ट कर सको।
और मेरी फ्री क्लासेस के साथ प्लस कोर्सेज भी अवेलेबल है Unacademy पे। एसएससी गोल चूज़ करें या कोई भी अन्य गोल चूज़ करें, तो आप गेस्ट में क्लिक करके एक रेफर कोड लगाएंगे लाइव अमन, तो ऑटोमेटिकली आपको बेस्ट डिस्काउंट मिले। देखिए सबसे कम आपको फीस करनी है तो आप इसे यूटिलाइज करें लाइव अमन रेफर कोड को, जिसमें आपको सबसे कम फीस मिलने वाली है और ऑटोमेटिकली सारे टीचर, सारे सब्जेक्ट, सारे एग्जाम्स की तैयारी होने वाली है। और नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं, तो डेफिनेटली पंद्रह तारीख से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं, तो बेनिफिट होगा आपको फिफ्टीन सितंबर से। तो ज्वाइन करें सारे के सारे रेफर कोड लाइव अमन यूज़ करें। और thanks a lot. Session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। सुबह छः बजे World Affairs के वीडियो सेक्शन में वीडियो आ जाती है, तो आप इसे देख सकते हैं। Thanks a lot for watching.